Hey guys what's up. So आज हम लोग बात करेंगे Neisseria की, Neisseria स्पीशीज़ की। तो सबसे पहली बात तो Neisseria है क्या? Neisseria is a gram positive और ग्राम नेगेटिव डिप्लोकोकाई, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं एक ग्राम नेगेटिव डिप्लोकोकाई होता है, ठीक है ना। तो हमने अभी तक जो बात की थी स्ट्रेप्टोकोकस, स्टेफाइलोकोकस की, वो ग्राम पॉजिटिव थे और ये ग्राम नेगेटिव है। ग्राम नेगेटिव जो है ग्राम स्टेनिंग में कैसी कॉलोनीज देते हैं? पिंक कलर कॉलोनीज देते हैं, ठीक है ना। तो ये एक चीज़ Neisseria के बारे में जो बेसिकली हम लोग को पता होनी चाहिए, ठीक है। तो Neisseria की सबसे पहले बात करते हैं इसकी कैसी कैसी स्पीशीज़ होती है। तो एक पैथोजेनिक स्पीशीज़ होगी, एक नॉन पैथोजेनिक होती है, ठीक है। तो हम लोग को बेसिकली जो कि पढ़ना है पैथोजेनिक स्पीशीज़ पढ़ने हैं। पैथोजेनिक स्पीशीज़ में कौन कौन सी आती है? Neisseria meningitidis और Neisseria gonorrhoeae, ठीक है ना। और नॉन पैथोजेनिक में कौन कौन सी आएगी? Neisseria सिक्का, Neisseria सबफ्लावा, और ये जो होते हैं बेसिकली कमेंसल्स होते हैं। कमेंसल्स मतलब समझते हैं कि normal flora of the gut में पाए जाते हैं और कॉमनली लोकेटेड इन नेजोफेरेंक्स, ठीक है ना। जैसे नेजोफेरेंक्स में पाए जाते हैं कमेंसल्स। आपने मोस्टली आपने जितने भी कमेंसल्स अभी तक पढ़े होंगे तो आपने गट वट का ही सुना होगा। तो बेसिकली ये नॉर्मल फ्लोरा में ये भी होते हैं, लेकिन ये मोस्टली नेजोफेरेंक्स में होते हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे गोनोकोकाई की और मेनिंगोकोकाई के डिफरेंसेस के बारे में, ठीक है ना। इसके डिफरेंसेस क्या होते हैं, जो मैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ पर्सपेक्टिव से जो कि इंपॉर्टेंट है, मैं केवल उतना ही चीज़ें बताऊंगा, ठीक है ना। तो क्या डिफरेंसेस होते हैं, तो what are gonococci. तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे कैप्सुलेटेड नहीं होता गोनोकोकाई, और मेनिंगोकोकाई जो होता है कैप्सुलेटेड होता है, ठीक है ना। Meningococci is always capsulated and gonococci is not capsulated, ठीक। मेनिंगोकोकाई is plano convex, और ये क्या होता है कि ग्राम स्टेनिंग में ये जो है दिखने में कैसा दिखेगा, तो प्लेनो कॉन्वेक्स का मतलब इसको मैं कैसे कह दूँ, इसको मैं कह सकता हूँ कि ये लेंस शेप्ड होते हैं। किस तरह के शेप्ड होते हैं? लेंस शेप्ड होते हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि मॉर्फोलॉजिकली अगर मैं ग्राम स्टेनिंग में इनको देखूँ तो ये किडनी शेप्ड में दिखाई देंगे। कैसे दिखाई देंगे? किडनी शेप दिखाई देंगे गोनोकोकाई। जी से जी, जी इस मतलब ग्लोमेरुलो करके याद कर लेना कि हाँ किडनी में ग्लोमेरुलस होता है तो वहाँ पे गोनोकोकाई आएगा, जी जी जी, ठीक है ना। ऐसे करके याद कर सकते हो, ठीक है ना। तो नेक्स्ट मैं बात करूँ मेनिंगोकोकाई जो है, ये मेनिंगोकोकाई माल्टोज को भी फर्मेंट करते हैं, ग्लूकोज को भी फर्मेंट करते हैं। लेकिन ये बेसिकली जो गोनोकोकाई होते हैं जी फॉर जी, ये ग्लूकोज को केवल फर्मेंट करते हैं। यहाँ पे does not ferment, it's not ferment maltose, ये माल्टोज को नहीं फर्मेंट करते। तो यहाँ पे एक डिफरेंस आपका आ सकता है, ठीक है ना। ये ट्रांसमिट कैसे होगी? रेस्पिरेटरी रूट और बेसिकली ओरल सिक्रीशंस के थ्रू मेनिंगोकोकाई ट्रांसमिट हो सकते हैं। और इसका रूट ऑफ ट्रांसमिशन बेसिकली क्या होता है? सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से होता है, पेरिनेटल बर्थ कनाल जो भी आप कह सकते हो, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से बेसिकली हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूँ इनकी, तो इसका छठा डिफरेंस होगा कि मेनिंजाइटिस जो होती है, यहाँ पे meningitis is the most common manifestation in case of meningococci. समझ में आता है, मेनिंगो मतलब जानते ही हो, तो मेनिंगोकॉक्सीमिया हो जाएगा। It also causes Waterhouse Friderichsen syndrome. यहाँ पे क्या होता है कि एड्रिनल की हेमरेज, एड्रिनर्जिक एड्रिनल का क्या होता है कि नेक्रोसिस और हेमरेज हो जाता है। एड्रिनल हेमरेज में चला इन्फाक्शन इन्फाक्शन हो जाएंगे तो उनके कारण एक डिजीज़ होती है वाटर हाउस फ्रेडरिक्सन सिंड्रोम, तो वहाँ पे ये आ जाएगी मेनिंगोकोकाई में। और जो आपकी गोनोकोकाई में क्या क्या हो सकता है, gonococci is can lead to gonorrhoea, वहाँ पे क्या होता है, एसेप्टिक आर्थराइटिस होता है, फिट्स कर्ट्स हर्टिस सिंड्रोम हो सकता है, और भी आपका कुछ कुछ बीमारियाँ हो सकती हैं, ठीक है ना। वाटर वाटर हाउस can disease शायद से हो सकता है, वहाँ पे देख लेना एक बार, ठीक है। फीमेल में यहाँ पे क्या होगा कि पेल्विक पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ होगा, नियोनेटल कंजक्टिवाइटिस होगा, फिट्स हर्ज हज कर्टिस सिंड्रोम होगा, मैं बता ही चुका हूँ। लिवर डिजीज़ में होता है, क्या क्या होता है इसमें, जैसे कि वायलिन स्ट्रिंग लाइक अटैचमेंट हो जाते हैं, ठीक है ना, वो देख लेना कि violin string like attachment extends to liver, तो वहाँ पे इसलिए क्या होता है, लिवर डिजीज़ हो जाता है। पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ जो होता है आपका बेसिकली कैविटीज़ में बेसिकली होता है पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ और नियोनेटल कंजक्टिवाइटिस जो कि हो सकता है, ठीक है ना। तो इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, ट्रीटमेंट इसका देख लो कि सेफ्ट्रायक्सोन होगा, और इसमें क्या होगा, सेफ्ट्रायक्सोन अगेन ये थर्ड जनरेशन सेफेलोस्पोरिन दे सकते हैं, यहाँ पे पेनिसिलिन जी भी एक बार के लिए रिकमेंड कर सकते हैं। और बेसिकली यहाँ पे सेकंड लाइन अगर मैं ड्रग की बात करूँ, सेकंड लाइन ड्रग भी एक होती है, उसमें सेकंड लाइन ड्रग में अगर आपका याद रखना कि रिफैम्पिन आ सकता है, ठीक है ना, ये रिफैम्पिन अपन मेनिंगोकोकाई में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अपन नेक्स्ट बात करेंगे क्या किसकी, नेक्स्ट अपन बात करेंगे Neisseria gonorrhoeae की, पूरा स्पेसिफिकली हम लोग इस पर बात करने की कोशिश करेंगे, व्हाट आर Neisseria gonorrhoeae, ठीक है ना। तो गोनोरी से मतलब समझते हो इट कॉज गोनोरिया, ठीक। The second most common S T D world wide, पहली कौन सी है, एच I V AIDS, ठीक है ना। It causes disease only in human, ये खाली ह्यूमन में डिजीज कॉज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसका थोड़ा सा कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स में देखने की कोशिश करूँगी, ऑक्सीडेज और कैटलेज पॉजिटिव होते हैं, ठीक है ना, कैटलेज पॉजिटिव ये होंगे और ऑक्सीडेज भी पॉजिटिव होते हैं, ठीक है ना। और it metabolizes only glucose not maltose, ये मैं बता ही चुका हूँ कि एम से मेनिंगोकोकाई और मेनिंगोकोकाई में कौन सा है, माल्टोज और ग्लूकोज दोनों यहाँ पे, लेकिन क्या होगा केवल glucose, G for G, G for glucose, ठीक है ना। तो यहाँ पे केवल ग्लूकोज होगा। तो ये इंट्रा इंट्रासेल्यूलर होता है बेसिकली, वो जो होता है एक्स्ट्रा सेल्यूलर था, वो बेसिकली एक्स्ट्रा सेल्यूलर इन्वायरमेंट में ज़्यादा अच्छा ग्रो करता है, लेकिन ये इंट्रासेल्यूलर होता है, ठीक है ना। मोस्टली ये पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर में पी एम एन एल में बेसिकली अच्छे से ग्रो करता है, ठीक है ना। तो it is like intracellular gram negative diplococci, ठीक है। This causes acute infections, तो एक्यूट इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, एसटीडीज कर सकता है of the mucous membrane of the genito urinary tract, eye, rectum and throat, ठीक है। This causes acute infection ये कर सकता है, एसटीडीज कर सकता है, sexually transmitted disease of the mucous membrane, और म्यूकस मेम्ब्रेन में मोस्टली ये कर सकता है, और genito urinary tract, eye, rectum, throat, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या होता है बेसिकली, जब बेबी बर्थ कैनाल से बाहर आता है तो वहाँ पे क्या होता है, स्प्रेड ऑफ गोनोरिया हो जाता है, ठीक है ना। तो वहाँ पे कंजक्टिवाइटिस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो आई पे बेसिकली बेबी के आई पे ज़्यादा इफेक्ट डालता है, ठीक है ना। तो उसको कहते हैं नियोनेटल वाला डिजीज़ होता है, ठीक है ना, नियोनेटल गोनोरिया उसको कहते हैं, ठीक है ना। तो it it does not contain capsules, इसमें कैप्सूल कैप्सुलेटेड नहीं होता, मेनिंगोकोकाई कभी भी कैप्सुलेटेड नहीं होगा। लेकिन जो आपका गोनोकोकाई है, सॉरी जो आपका गोनोरिया गोनोनिया है वो कैप्सुलेटेड होगा, लेकिन कैप्सूल किसके, अरे गोनोरिया जो होगा वो आपका कैप्सुलेटेड नहीं होगा, और मेनिंगोकोकाई जो होगा कैप्सुलेटेड होगा, ठीक है ना। और इसमें पिलाई होती है ये सब, और कुछ मैं वायरलेंस फैक्टर्स की भी इसमें बात करूँगा तो एल ओ एस हो सकता है, लाइपो ओलिगोसैकेराइड्स, तो लाइपोपॉलीसैकेराइड्स अब लॉन्गर शुगर चेन, यहाँ पे लॉन्गर शुगर चेन होते हैं, बट यहाँ पे क्या होता है कि <coughs> जो यहाँ पे but this one is short, तो यहाँ पे शॉर्ट होता है थोड़ा सा लाइपो ओलिगोसेकेराइड, ठीक है। Process, process specially ciliary destruction during gonorrhoea infection, ये क्या करता है, सिलियरी डिस्ट्रक्शन कॉज करता है during gonorrhoea infection. Gonorrhoea infection में एक सिलियरी डिस्ट्रक्शन होगा, ठीक है। सिलियरी मतलब सीलिया जो मूव कराते हैं चीज़ों को, ठीक है ना। सिलिया, what are cilia, जो मूविंग के लिए हेल्प करते हैं। जैसे मैं एक उंगली ले लूँ तो इसको मूविंग कराऊँ तो ये सिलिया हो गया, ठीक है ना। यहाँ पे क्या करेंगे, इसी का डिस्ट्रक्शन करा देंगे, इसी मूविंग सिलिया का डिस्ट्रक्शन करा देंगे गोनोरिया इन्फेक्शन में, ठीक। हमने नेक्स्ट में बात करता हूँ वायरुलेंस फैक्टर्स की। तो वायरुलेंस फैक्टर्स कैसे आप लोग याद करोगे, पॉप लिप से याद कर लेना, P O P L I P, ठीक। कौन कौन से, पिलाई हो गया, एंटीफाइगोसाइटोटिक होगा, also help in attachment of gonorrhoea, gonorrhoea के अटैचमेंट के लिए हेल्प करेगा to the cell of the body, body के सेल से अटैच होने में पिलाई हेल्प करता है, एंटीफाइगोसाइटोटिक इन नेचर होता है, ठीक है ना। एल ओ एस होता है, लाइपो ओलिगोसेक्राइड्स, तो प्रोसेस करेगा, प्रोसेस ऑफ सेल डेथ में हेल्प करता है, सिलियरी डिस्ट्रक्शन में बता ही चुका हूँ, ठीक है। लॉन्गर चेन होते हैं लेकिन यहाँ पे शॉर्ट होता है। आई जी ए वन प्रोटीएज, तो आई जी ए वन प्रोटीएज मतलब क्या समझते हो कि आई जी ए एंटीबॉडी को बीच में से काट देगा। Colonisation in the dead host, ये कोलोनाइ डेड होस्ट में कोलोनाइज करते हैं any bacteria break the I G that break the I G antibody very easy to colonize in the dead host. ये अगर देखो म्यूकोसल सेक्रेशंस में, जो म्यूकोसल सेक्रेशंस में वहाँ पे फर्मली अटैचमेंट के लिए कौन सा एंटीबॉडी लगता है, वहाँ पे आईजीए होता है। अगर वहाँ पे आईजीए हमने आईजीए वन प्रोटीएज ही दे दिया हमने तो म्यूकोसल अटैचमेंट आसान हो जाएगी इस बैक्टीरिया के लिए, ठीक है ना। तो ये म्यूकस, जहाँ पे म्यूकस का वो ज़्यादा होता है, जहाँ म्यूकस ज़्यादा होता है तो वहाँ पे आप लोग देख रहे होगे गोनोरिया ज़्यादा होता है। जैसे कहाँ कहाँ जेनाइटो यूरिनरी म्यूकस सिक्रीशन ज़्यादा होते हैं, नेजोफेरेंजियल में ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ पे बेसिकली आई में भी म्यूकस सिक्रीशंस होते हैं, जो कि अपने सिक्रीशंस आते हैं बाहर, आपके रेक्टम में होता है, थ्रोट में, ये सब में म्यूकोसा होती है ना। तो फिर वहाँ पे जो सिक्रीशंस होते हैं बेसिकली वहाँ पे जहाँ पे आई जी ए वन एंटीबॉडीज़ होते हैं वहाँ पे गोनोरिया का इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, किसके कारण, आई जी ए वन प्रोटीएज के कारण, ठीक है ना। तो एक थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ो इस चीज़ को। पोरिन प्रोटीन क्या होते हैं, प्रोटीन इनहिबिट करता है fusion of phagosome with lysosome. ये फैगोसोम और लाइसोसोम का इनहिबिट करेगा। अगर फैगोसोम और फैगोलाइसोसोम नहीं बन पाया तो क्या होगा, फैगोलाइसोसोम का formation doesn't lead to formation. एक आपकी आपने पढ़ा होगा N A D P H oxidase defect, जो कि आपका होगा क्रोनिक ग्रैनुलोमेटस डिजीज, जो कि आपने पढ़ा होगा अपने पैथोलॉजी में, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, फैगोलाइसोसोम का फॉर्मेशन हो जाता है। लेकिन यहाँ पे भी थोड़ा सा उसी तरह का एक मैकेनिज्म समझ लो कि यहाँ पे पोरिन प्रोटीन होता है, ये इनहिबिट करेगा किसका फ्यूजन, फैगोलाइसोसोम एंड लाइसोसोम का, ठीक है ना, फैगोसोम एंड लाइसोसोम का, जाकि ताकि फैगोलाइसोसोम ना बने और किलिंग ना हो पाए। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे कि प्रोटीन टू की helps in attachment of Neisseria into into the host. तो एक प्रोटीन होता है प्रोटीन टू, ये हेल्प करता है Neisseria का अटैचमेंट इनटू होस्ट, ठीक है ना। और ओपा प्रोटीन याद कर लेना, helps in attachment. OPA protein भी क्या करता है, हेल्प इन अटैचमेंट। तो P O P L L I P से याद कर लो कि पी से क्या हो गया आपका पोरिन प्रोटीन हो गया, ओ से क्या होगा ओपा प्रोटीन हो गया, प्रोटीन टू हो गया, एल से आपका एल ओ एस हो गया, आई से आपका आई जी ए वन प्रोटीएज हो गया, पी से आपका क्या होगा अगेन अगेन क्या होगा, ओपा प्रोटीन हो गया, पोरिन प्रोटीन हो गया, पोरिन प्रोटीन्स हो गए, ठीक है ना, ठीक है ना। पिलाई, पिलाई हो गया, antiphagocytotic, help in attachment of gonorrhoea to the cells of the body, ठीक है ना। ये हो जाएगा आपका वायरुलेंस फैक्टर की बात हो गई, ठीक है ना। अब इसकी पैथोजेनेसिस की बात करें, थोड़ा सा तबीयत खराब है, excuse me for that, but, uh, क्या कर सकते हैं, <laughs> काम करना ही है। तो पैथोजेनेसिस की बात करते हैं कि once inside the body, uh, gonococci attach to the microvilli of mucosal cell, ठीक है। माइक्रोविलाई ऑफ म्यूकोसल सेल से कैसे अटैच करेगा, क्योंकि आई जी ए वन को क्लीव करता है बेसिकली, ठीक है ना। जो आपकी आई जी ए वन एंटीबॉडी उनको क्लीव करेगा तो क्या करेगा, तो वहाँ पे म्यूकोसल अटैचमेंट अच्छी हो जाएगी यार। तो once inside the body the gonococci attach to microvilli of mucosal cell by means of pili and P T S two which uh, which functions are adhesins. Adhesins की तरह कौन कौन से एक्ट करते हैं आपका पिलाई में, जो कि वो अटैचमेंट के लिए हेल्प करता है, प्रोटीन टू भी हेल्प करता है बेसिकली अटैचमेंट, आपने पढ़ा ही है यार आगे पिछले वाले में। तो this attachment prevents the bacteria from being washed away by normal cervical vaginal discharges और द और by the flow of urine. अब क्या होता है कि अगर हम ये अटैचमेंट जो होती है जो कि ये प्रिवेंट करती है बैक्टीरिया को वॉश अवे होने से, कौन सी चीज़ों से, normal cervical vaginal discharge and flow of urine, flow of urine से भी प्रिवेंट करता है इसका, मतलब कि एडेशन, और कौन सा वेजाइनल डिस्चार्ज या सर्वाइकल डिस्चार्ज से भी प्रिवेंट करता है कि इसका एडेशन से प्रिवेंट कर जाए। तो नेक्स्ट मैं बात करूँगा, ठीक है, नेक्स्ट इसके पैथोजेनेसिस की मैं बेसिकली बात करने चाह रहा हूँ, ठीक है ना। इसके पैथोजेनेसिस की बेसिकली मैं बात करना चाह रहा हूँ। तो it causes destruction of mucoid cell, ये म्यूकॉइड सेल की डिस्ट्रक्शन के लिए काम आती है क्योंकि अटैचमेंट हो ही गया, and, uh, release of peptidoglycan and loss. Loss क्या है, लाइपोओलिगोसेकेराइड। तो ये क्या करता है, डिस्ट्रक्शन ऑफ म्यूकॉइड सेल कराएगा, release of peptidoglycan and loss, ठीक है ना। पेप्टाइडोग्लाइकन की रिलीज कराएगा, लॉस की रिलीज कराएगा। These are phago-, phagocytosed by the mucosal cell, ये फैगोसाइटोज हो जाएगा म्यूकोसल सेल से and may even be transported through the cell to the intracellular spaces and subepithelial spaces, ठीक है ना। ये कहाँ phagocytose, these are, they are phagocytose, अगर ये फैगोसाइटोज हो गया by the mucosal cell, mucosal cell के द्वारा फैगोसाइटोज हो गया and may be even transported to the intercellular spaces and subepithelial spaces. और इनका ट्रांसपोर्ट कहाँ कहाँ हो सकता है, इंटरसेलुलर स्पेसेस में और सब एपिथेलियल स्पेसेस में इनका ट्रांसफर भी हो सकता है। तो phagocytes such as neutrophil may also contain gonococci inside vesicles. तो फैगोसाइट्स जो कि होते हैं आपके, जैसे कोई भी फैगोसाइट्स कौन कौन से हो सकते हैं, आपके न्यूट्रोफिल्स हो सकते हैं, इनके पास क्या हो सकता है, मेनली गोनोकोकाई हो सकता है इनसाइड वेसिकल्स, वेसिकल्स में इनके गोनोकोकाई हो सकता है, ठीक है ना। Because the gonococci are intracellular at this time the host defence have little effect on the bacteria. ये क्या होता है कि अगर अभी गोनोकोकाई जो है इंट्रासेलुलर है तो होस्ट का जो डिफेंस सिस्टम है बहुत ही कम इफेक्ट डाल पाता है अपने बैक्टीरिया पे, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा हार्मफुल है। Following penetration of the bacteria the host tissue response locally by the infiltration of mast cell. अब यहाँ पे पेनिट्रेशन हो गई बैक्टीरिया की तो, तो होस्ट जो टिश्यू है तो कुछ ना कुछ तो करना ही होगा इसको। तो ये क्या करता है, लोकली रिस्पॉन्स देता है। कैसे, infiltration of mast cell, mast cell का इन्फिल्ट्रेशन कराएगा, मोर पी एम एन एस, ठीक है ना।
पॉलीफॉर्फो न्यूक्लियो, ठीक है ना, न्यूक्लियस, ठीक है ना। तो ऐसा ऐसा करके ये इसका पॉलीमॉर्फो न्यूट्रोफिल्स के ये, ये कराएगा इन्फिल्ट्रेशन का, मतलब कि उसे कराएगा the antibody secreting plasma cell. और यहाँ पे एंटीबॉडी कौन सी बनाएगा, जो कि प्लाज्मा सेल द्वारा एक्सक्रीट की गई है, मतलब कि सेक्रीट की गई है, ठीक है ना। और these cell are later replaced by fibrous tissue that may meet, uh, that may lead to urethral closing और स्ट्रक्चर इन मेल्स। तो ये स्ट्रक्चर बेसिकली यहाँ पे क्या करता है, स्ट्रक्चर बना लेता है, क्योंकि ये फाइब्रस टिश्यू द्वारा रिप्लेस किया जा सकता है, ठीक है ना। तो बेसिकली हमने जो जो सीखा कि ये क्या करता है, बेसिकली प्रोटीन टू और पिलाई के फॉर्म में अटैच हो जाता है म्यूकोसल सर्फेसेस पे, और वहाँ पे जो है wash off away, wash away नहीं होता, और वहाँ पे म्यूकोइड सेल की डिस्ट्रक्शन कराता है और पेप्टाइडोग्लाइकेन का रिलीज कराता है। और ये क्या करता है, उसी के रिलीज के कारण फैगोसाइटोस होता है by mucosal cell and may be even transported to, कहाँ पे ट्रांसपोर्ट हो सकता है, intercellular space and sub epithelial space में ट्रांसपोर्ट हो सकता है, ठीक है ना। और ये क्या करता है, वहाँ पे फैगोसाइटोस कर लेता है न्यूट्रोफिल्स के द्वारा, और गोनोकोकाई यहाँ पे वेसाइकल्स के अंदर आ गई। अब जो कि गोनोकोकाई जो है वेसाइकल्स के अंदर आ गई, तो होस्ट टिश्यू का जो रिस्पॉन्स है, होस्ट डिफेंस का बहुत ही कम होगा, और पेनिट्रेशन ऑफ बैक्टीरिया जो भी फॉलो करता है तो होस्ट रिस्पॉन्स कुछ ना कुछ लोकल रिस्पॉन्स देगा, तो वो कौन सा रिस्पॉन्स देगा, मास्ट सेल निकालेगा या पीएमएन का रिलीज करेगा और एंटीबॉडी का सिक्रीशन कराएगा। और यही सेल जो कि बाद में फाइब्रस टिश्यू के फॉर्म, फॉर्मेशन कर लेती हैं, जो कि यूरेथ्रल क्लोजिंग कराएगा और स्ट्रक्चर फॉर्मेशन करा देगा, ठीक है ना। तो बेसिकली ये पैथोजेनेसिस हो गई, ठीक है ना। इसकी डिजीजेस क्या क्या हो सकते हैं, Neisseria gonorrhoeae से मेल में यूरेथ्राइटिस हो सकता है, फीमेल में सर्विसाइटिस हो सकता है, आइटिस मतलब inflammation, it blocks fallopian tube and causes infertility. ये सर्विसाइटिस अगर करेगा तो ब्लॉक करेगा किसका, फैलोपियन ट्यूब का, और इनफर्टिलिटी कॉज करेगा, ठीक है ना, फीमेल में। तो नेक्स्ट मैं बात <coughs> करूँगा कि both male and female during intercourse urine discharge having burning sensation, ठीक है ना। ये क्या होगा, बर्निंग सेंसेशन एक प्रोवाइड करेगा, मतलब कि जब इंटरकोर्स या यूरिन डिस्चार्ज हो तो एक बर्निंग सेंसेशन देगा, ठीक है। The incubation period is around two to fourteen days with most system symptoms appearing between four to six days after infection. इसका इंक्यूबेशन पीरियड है जो कि दो से चौदह दिन का है, लेकिन जो ज़्यादातर सिम्टम्स जो आते हैं चार से छः दिन बाद आने लगते हैं इन्फेक्शन के, ठीक है ना। डिसेमिनेटेड गोनोकोकल इन्फेक्शन क्या होता है, डिसेमिनेटेड मतलब डिसेमिनेटेड मतलब निकल जाना वहाँ से, एक एक जगह से ट्रांसफर होकर दूसरी जगह पहुँच जाना। In both gender disseminated gonococcal infection with bacteria may occur. Disseminated gonococcal infection occur via the blood stream, ये ब्लड स्ट्रीम द्वारा डिसेमिनेटेड गोनोकोकल इन्फेक्शन हो सकते हैं, ठीक है ना, ब्लड स्ट्रीम द्वारा। तो ये दोनों जेंडर में हो सकता है, ठीक है ना, ब्लड स्ट्रीम से कहीं और पहुंच जाए। Can lead to involvement of joints के इन्वॉल्वमेंट कर सकता है, gonorrhoeal arthritis, tendon sheath inflammation, tenosynovitis, और हार्ट में हो सकता है गोनोरियल एंडोकार्डाइटिस, फारिंग्स में करा देगा गोनोरियल फैरिंजाइटिस, मेनिंजिस में चला जाएगा gonorrhoeal meningitis, localised skin infection. तो डिसेमिनेशन से बहुत ज़्यादा कुछ कुछ जगहों पे कुछ कुछ ये काम करा सकता है, जैसे हार्ट में गोनोकोकल एंडोकार्डाइटिस करा दिया, फेरिंग्स में कुछ करा दिया, मेनिंजिस में कुछ करा दिया, ठीक है, टेंडन में कुछ करा दिया, टीनोसाइनोवाइटिस हो गया, ठीक है ना, तो ये सब काम करवा सकता है। तो नेक्स्ट मैं बात करूंगा आपसे लैब डायग्नोसिस की, इसका लैब डायग्नोसिस कैसे अपन बनाएंगे, ठीक है ना। इसका स्पेसिमेन मेन हम लोग स्पेसिमेन लेंगे तो in case of male urethral discharge या प्रोस्टेटिक स्मीयर से हम लोग ले सकते हैं। फाइंड आउट, फाइंड आउट कहने किसमें फाइंड आउट करेंगे, तो बेसिकली ये एक्यूट कंडीशन में ज़्यादातर हम लोग देख सकते हैं। क्रोनिक कंडीशन में वेरी लेस प्यूरुलेंट डिस्चार्ज होता है। एक्यूट इन्फेक्शन में जो कि एक्यूट कंडीशन में बहुत ज़्यादा प्यूरुलेंट डिस्चार्ज होता है, लेकिन जो क्रोनिक कंडीशन है उसमें बहुत ही कम प्यूरुलेंट डिस्चार्ज होगा, ठीक है ना। तो in case of female endocervical swab ले सकते हैं और never take vaginal swab, vaginal swab कभी मत लेना, it will cause false result. अगर वेजाइनल स्वैब ले लिया तो आपको फॉल्स रिजल्ट मिल सकते हैं एंडोसर्वाइकल स्वैब से। ऑल्सो करें कंजक्टिवाई, conjunctival swab, joint aspirate swab from skin lesion, ठीक है ना। कंजक्टिवल स्वैब बेसिकली न्यूनेट से लेते हैं और जॉइंट एस्पिरेट स्वैब भी लेते हैं जिनको जिनको मतलब कि अर्थराइटिस हो सकता है, जो कि जॉइंट में कुछ कुछ दिक्कत है। वहाँ पे क्या होता है कि गोनोरिया अर्थराइटिस में क्या हो सकता है, बेसिकली जॉइंट का एसिमेट्री हो जाता है। तो माइक्रोस्कोपी देख सकते हैं, इसकी माइक्रोस्कोपी क्या होगी, इसकी ग्राम स्टेनिंग में ग्राम स्टेनिंग समझ में आती है, पिंक होती है। Formalin gram stain smear of urethral discharge showing intracellular gram negative diplococci, for female occasional gram negative coccobacilli. In case of women may not, uh, may not be diagnostic, so cultural and identification process is needed which is a confirmatory. Women में मोस्टली ये डायग्नोस्टिक नहीं हो सकता, ठीक है ना। इसको डायग्नोस्टिक के लिए कभी मत यूज़ करना फीमेल के लिए, मेन में हो सकता है डायग्नोस्टिक, लेकिन यहाँ पे डायग्नोस्टिक नहीं हो सकता, इसलिए इसका कल्चर भी करना और आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस भी करना, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पे कुछ कुछ बहुत ज़्यादा मिक्सिंग हो जाती है कभी कभी, ठीक है ना। कल्चर कर लेना, आइडेंटिफिकेशन कर लेना और process needed which is confirmatory, जो कि कंफर्मेटरी होगा। तो इसका कल्चर कैसे कराएंगे, तो कल्चर इसमें होता है मॉडिफाइड थेयर मार्टिन मीडियम, उसको कहते हैं चॉकलेट अगार, ब्लड अगार में ग्लो नहीं करता, ठीक है, कंटेनिंग एंटीबायोटिक्स। और इसको एक और नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, कौन से नाम से है, वैंकोमाइसिन, कोलिस्टीन, निस्टैटिन और ट्राइमेथोप्रिम वाले अगार से जाते हैं, ठीक है ना। तो एक तरीके से वीपीएन अगार कहते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना, वीपीएन अगार कहते हैं, कोलिस्टीन और ट्राइमेथोप्रिम को वो कहते हैं पॉलिस्टीन, पॉलिस्टीन कहते हैं, ठीक है ना। तो वी वीपीएन अगार कहते हैं, ठीक है ना, वीपीएन अगार, ठीक है ना, कौन सा अगार कहते हैं, वीपीएन अगार। तो इसमें कल्चर क्या होगा, modified Thayer Martin agar. Thayer Martin agar है बेसिकली एक चॉकलेट अगार है, ठीक है ना, चॉकलेट अगार है क्या आपका थेयर मार्टिन अगार, ठीक है ना। क्या होता है ये थेयर मार्टिन अगार होता है, ठीक, आपका ये चॉकलेट अगार, ठीक है ना। और मॉडिफाइड न्यू, न्यू मॉडिफाइड ये जो है आपका modified New York city medium use कर सकते हैं। Also use for culture of Neisseria gonorrhoeae, MNC also supports the growth of mycoplasma. तो ये जो न्यूयॉर्क वाला जो मीडियम है इसको भी यूज़ कर सकते हैं अपन इसकी ग्रोथ के लिए, ठीक है ना। New modified New York city medium और ठीक है ना, और ये बेसिकली ग्रोथ ऑफ माइकोप्लाज्मा के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे इसके, it can not be grown in blood agar medium. अब ये ब्लड अगार मीडियम पे ग्रो नहीं कर पाता, ठीक है ना, इसका एक कारण होता है, क्या कारण होता है, ठीक है, ये ब्लड अगार मीडियम पे क्यों नहीं ग्रो कर पाता, सोचो एक बार। क्योंकि यहाँ पे देखो बेसिकली क्या करता था वो जो था अपना किस पे ग्रो करता था, वो किस पे ग्रो करता था अपना बेसिकली बेसिकली तो बेसिकली वो ग्रो करता था अपना, अरे चॉकलेट अगार थेयर मार्टिन अगार पे, ठीक है ना, थेयर मार्टिन अगार पे ग्रो करता था। और थेयर मार्टिन अगार पे ग्रो करता था कि it can not be grown in blood agar medium because it contains inhibitory substance. ये इनहिबिटरी सब्सटेंस को कुछ भी यूज होता है, should be haemolysis 80 degree Celsius, 80 degree Celsius पे हीमोलिसिस हो जाती है। इट फॉर्म चॉकलेट अगार, ये चॉकलेट अगार होता है, ठीक है ना। It can grow at five percent C O two at thirty seven degree Celsius, five percent C O two पे मतलब थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस पे ये हो सकता है, ठीक है ना। इनहिबिटरी बिकॉज <clears throat> एक इनहिबिटरी सब्सटेंस होता है गोनोरिया के प्रति, ठीक है ना। तो जो चॉकलेट अगार था उसको एक वीपीएन अगार भी कहते हैं, ठीक है ना, वैंकोमाइसिन, पॉलिस्टीन और निस्टैटिन अगार, ठीक है। तो कोलिस्टीन और ट्राइमेथोप्रिम, भाई मैं वही देख रहा था थोड़ा सा कि मैं गलत तो नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है ना। तो कोलिस्टीन होता है, ठीक है ना, ये देख लेना इसको। बायोकेमिकल टेस्ट इसमें क्या क्या हो सकते हैं, बायोकेमिकल टेस्ट हो सकते हैं। इसके तीन मीडियम याद कर लेना कौन कौन से, बस नाम लिख देना बहुत है। मॉडिफाइड थेयर मार्टिन अगार या वीपीएन अगार, ठीक है, modified New York city medium agar, ठीक है ना। और एक और कौन सा, ये ब्लड अगार पे ग्रो नहीं करता, ठीक है ना, एक चीज़ ये याद रखना। बायोकेमिकल टेस्ट तो बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट में क्या है कि ये कैटलेज पॉजिटिव है, ऑक्सीडेज पॉजिटिव है, ferment glucose but not maltose, sucrose, lactose. कौन सा ग्लूकोज को फर्मेंट करेगा, Neisseria gonorrhoeae. और डीएनए टेस्ट इसमें नेगेटिव आता है, beta galactosidase O N P G test negative है, और ग्लूटामाइल अमाइनोपेप्टाइडेज जो है नेगेटिव होता है, ठीक है, जी ए पी टेस्ट, ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट अपन बात करेंगे, थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा, अदर मेथड्स की। इसके अदर मेथड्स क्या क्या हो सकते हैं, तो अदर मेथड्स में एलिजा हो सकता है। ELISA is also use as rapid test and is sensitive to gonorrhoea. ये सेंसिटिव होता है गोनोरिया के लिए, एलिजा यूज़ कर सकते हैं। पीसीआर मेथड्स भी यूज़ करते हैं, न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन जो क्या कहते हैं एनएटी, ठीक है ना, पीसीआर मेथड और न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्ट, ठीक है ना। ट्रीटमेंट क्या करेंगे, थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन दे दो, सिफेक्सिम कर दो, सिप्रोफ्लॉक्सासिन या ये फ्लॉक्सासिन दे दो, यार कौन सा फ्लोरोक्विनोलोन्स हो सकते हैं, ओफ्लॉक्सासिन, लीवोफ्लॉक्सासिन, एजिथ्रोमाइसिन दे दो, मैक्रो, ठीक है ना। और ये क्या सकते हैं, डीऑक्सीसाइक्लिन दे दो, ये सब दे सकते हो, ठीक है ना, मैक्रोलाइड वगैरह ये सब सब दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है ना, ट्रीटमेंट इसका हो जाएगा। तो बेसिकली इसमें याद रखना कि थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन को ज़्यादा प्रीफर करते हैं आप लोग, ठीक। अब नेक्स्ट बात करेंगे Neisseria मेनिंजाइटिस की, Neisseria मेनिंजाइटिस की, ठीक है ना। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा परेशान मत होना, ठीक है ना। आई गारंटी यू तीस मिनट से ज़्यादा नहीं होगा, अगर हो गया तो फिर मारना मत, ठीक है ना। तो Neisseria मेनिंजाइटिस की बात करते हैं कि inflammation of the membranes of the brain, spinal cord, capsulated gram negative cocci in pairs, ठीक है ना। पहली बात ये ग्राम नेगेटिव कोकाई इन पेयर्स होते हैं, डिप्लोकोकाई इसीलिए कहते हैं उनको, ठीक है। मेम्ब्रेन्स में इन्फ्लेमेशन कराएगी, मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस लिखा ही है इसके नाम में, तो यार मेम्ब्रेन्स में कुछ ना कुछ कराएगी, इन्फ्लेमेशन कराएगी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का। Point five to one micrometer in size होता है, फर्मेंट माल्टोज एंड ग्लूकोज, यहाँ पे मेनिंजाइटिस है एम से एम, ठीक है ना, याद करना, माल्टोज एंड ग्लूकोज दोनों, वहाँ पे केवल क्या था, ग्लूकोज था। ये होती है नॉन मोटाइल, ठीक है, नॉन मोटाइल होती है, नॉन पोर फॉर्मिंग होती है, ठीक है ना। वायरुलेंस फैक्टर्स की याद कर लो कि कैप्सुलर पॉलीसेकेराइड होती है, प्रिवेंट्स फाइगोसाइटोटिक।
मतलब कि फैगोसाइटोटिक को प्रिवेंट करेगी। कितने तेरह से एरो ग्रुप्स होते हैं, ए बी सी डी बहुत ही इंपॉर्टेंट, और डब्ल्यू एक्स वाई जेड भी इंपॉर्टेंट होता है। और एंडोटॉक्सिन होता है जो कि सेल डिस्ट्रक्शन कराता है। आई जी ए प्रोटीएज जानते ही हो ये सब। Break I G A helps in colonisation. Factor H भी होता है यहाँ पे, factor H binding protein inhibit complementary C three B helps in colonisation and invasion of meningitis, ठीक है ना। यहाँ पे क्या करता है, फैक्टर एच बाइंडिंग प्रोटीन होता है एक, तो ये, ये कॉम्प्लीमेंट्री सी थ्री बी को इनहिबिट करता है और कोलोनाइजेशन में हेल्प करता है। कोलोनाइजेशन इन्वेजन किसका, Neisseria मेनिंजाइटिस में, उसमें हेल्प करता है, ठीक ना। रूट ऑफ ट्रांसमिशन यहाँ पे क्या होगा, यहाँ वहाँ पे बेसिकली एस टी डी के थ्रू था, यहाँ पे रेस्पिरेटरी रूट या ओरल सिक्रीशन, तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो सकता है या एयरबॉर्न ड्रॉपलेट से हो सकता है, close contact with infectious person, family members, day care centres, military barracks, prisons, institutional settings में ये हो सकता है। बेसिकली डॉम वॉम्स में देख सकते हो, जो कॉलेज हॉस्टल्स, हॉस्टल्स हो सकते हैं या boys hostels, basically boys hostel जो गंदे तरीके से रहते हैं, या मिलिट्री बैरक्स में वहाँ पे मतलब ऐसे ही रहते हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पे बेसिकली ज़्यादा कॉमन होता है। इंक्यूबेशन पीरियड्स का क्या है, एक सौ सात दिन होता है, ठीक है ना, Neisseria मेनिंजाइटिस का। तो नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसकी, बॉयज़ हॉस्टल का नाम ख़राब कर दिया ना, <laughs> ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट। वैसे ही ख़राब है, कितना और ख़राब करोगे, चलो पैथोजेनेसिस की, ठीक है ना। तो इसके रूट की बात करें, रेस्पिरेटरी रूट है, मेनली नेजोफेरिंग्स वाला है। After nasopharynx goes to blood, और ब्लड में गया तो ब्लड में कहाँ जाएगा, ब्लड में जाके ये मेनिंजाइटिस कॉज कर सकता है, ऑल्सो कॉल्ड मेनिंजोकॉक्सीमिया। क्लिनिकल्स इसके क्या क्या होंगे, क्लिनिकल्स में इसके याद रखना कि हेडेक हो सकता है, नेक स्टिफनेस हो सकती है, photophobia, vomiting, also cause rash, ये सब भी कॉज कर सकता है। हेडेक कर देगा, नेक स्टिफनेस हो जाएगी, नेक मूव नहीं कर पाएगा आपका, फोटोफोबिया कर सकता है, ठीक है ना, वॉमिटिंग कर सकता है। वॉमिटिंग कौन सा, ऑल्सो कॉजेज रैश, रैश भी कर सकता है। साइंस इसके करिंग साइंस होता है, ब्रुसिंस्की साइन होते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है उतने, याद होता है ठीक, नहीं होता है कोई बात नहीं। सिम्टम्स इसके क्या होंगे, मेनिंगोकॉक्सीमिया होगा, वाटर हाउस फ्रेडरिक्सन सिंड्रोम कर सकता है। स्पेसिमेन कहाँ से लेंगे, C S F, blood, nasopharyngeal swab, centrifuge करवा देंगे, सेंट्रीफ्यूज स्पेसिमेन का करवा देंगे, take deposit from bacteriological analysis, ये बैक्टीरियोलॉजिकल एनालिसिस के लिए इसका डिपॉजिट्स ले लेंगे। डायरेक्ट एग्जामिनेशन कौन कौन से होते हैं, माइक्रोस्कोपी कर सकते हैं, C S F wet film में observe plenty of pus cell, pus cell में अगर हमने माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करवाया, सी एस एफ से अगर माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के लिए लेते हो तो तीन जगह तुम भेजते हो, एक बायोकेमिकल टेस्ट में भेजते हो ताकि तुम शुगर्स और प्रोटीन की मात्रा देख सको, एक तुम भेजते हो पैथोलॉजी लैब में साइटोलॉजिकल उसका देख कैरेक्टरिस्टिक्स देख सको, और एक तुम भेजते हो माइक्रोबायोलॉजी की लैब में जो कि उसका आप कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स देख सकते हो, ठीक है ना। तीनों चीज़ हम लोग कंफर्म करते हैं इसमें, ठीक है ना। तो C S F, blood, nasopharyngeal swab ले सकते हैं, सेंट्रीफ्यूज करेंगे स्पेसिमेन को and take deposit for bacteriological analysis. और डायरेक्ट एग्जामिनेशन क्या है इसका, माइक्रोस्कोपिक है, सी एस एफ में वेट फिल्म हो जाएगा, observe plenty of pus cell, वहाँ पे प्लेंटी ऑफ प्लस सेल्स देख लेंगे डायरेक्ट एग्जामिनेशन में, ठीक है ना। माइक्रोस्कोपिक होता है डायरेक्ट एग्जामिनेशन जो कि बेसिकली अपना माइक्रोस्कोपिक होता है। और सी एस एफ में क्या करेंगे, C S F cerebrospinal fluid में वेट फिल्म हो जाएगा, observe plenty of pus cell, वहाँ प्लेंटी ऑफ प्लस सेल्स देख लेंगे। और एग्जामिनेशन का कैसे करेंगे, एग्जामिनेशन में क्या करोगे कि इनोकुलेट कर दोगे इसमें ब्लड अगार में, चॉकलेट अगार में, यहाँ बेसिकली चॉकलेट अगार ही यूज़ करना, मुलर मुलर एम ए अगार, ठीक है, मैनिटॉल अगार भी कर भी सकते हो। Incubation at thirty seven degree Celsius for twenty four hour, examine colonies, gram stain, biochemical and serology, ये सब देख लोगे। ट्रीटमेंट क्या होगा, रिफैम्पिन एंड सिप्रोफ्लॉक्सासिन का ट्रीटमेंट दे दोगे, ठीक है ना। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट के। कुछ कुछ रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं, तो इसमें क्या क्या देख लोगे कि लैटेक्स एग्लूटिनेशन, क्लूलॉन्ग्स, इसको याद होता है याद करो, नहीं होता है कोई बात नहीं। पीसीआर कर सकते हैं, लेम्यूल्स एमोबोसाइट लाइसेट एसे कर सकते हैं, कोएग्लूटिनेशन टेस्ट कर सकते हैं। We don't have enough time for culturing, so latex agglutination test give rapid result, ठीक है ना, ये रैपिड रिजल्ट दे सकता है। डिटेक्ट कैप्सुलर पॉलीसेकेराइड, ये कैप्सुलर पॉलीसेकेराइड को डिटेक्ट कर सकता है, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ये लैटेक्स एग्लूटिनेशन टेस्ट को हम लोग प्रिफर कर सकते हैं, ठीक है ना, रैपिड रिजल्ट देता है और ऑक्सीडेज टेस्ट पॉजिटिव होता है और फर्मेंट करता है मैल्टोज और ग्लूकोज दोनों को। तो ये बात रही आपकी Neisseria स्पीशीज़ की। I hope आपको पसंद आया होगा, कुछ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो लाइक मारना, कमेंट करो कुछ ना समझ में आया हो, और सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।